साथियों, आप भी जानते हैं कि पुलवामा हमले के बाद देश के वीर सपूतों ने किस तरह अपने शौर्य का प्रदर्शन किया। भारत के इतिहास में पहली बार आतंकियों के घर में घुसकर उनको सबक सिखाने का काम हमारे जवानों ने किया। आज पूरी दुनिया आतंक पर हमारे प्रहार की चर्चा कर रही है, लेकिन लेकिन महामिलावटी कहते हैं, modi सबूत दो, सबूत दो, सबूत दो। क्या ये हमारे विरोधियों की भाषा से आप सहमत हैं? देश की सेना पर आपको भरोसा है? मुझे जरा पूरी ताकत से बताइए, देश की सेना पर आपको भरोसा है? देश के वीर जवानों पर भरोसा है? देश की सेना जो कहे उस पर आपका विश्वास है? आपका है, लेकिन कुछ लोगों ने तो सेना को ही अपना दुश्मन बना लिया है। उनको लगता है ये सेना पराक्रम करती है और फायदा modi को मिल रहा है, इसलिए अब सेना पर ही परेशानी पैदा करने के रास्ते खोज रहे हैं। भाइयों बहनों, इस देश की सेना को परेशान करके हम देश का भला कर सकते हैं, हमारी सुरक्षा कर सकते हैं, हमारी जीवन आसान हो सकता है। लेकिन ये बातें ये लोग बोल रहे हैं, ये ऐसे लोग हैं, इन लोगों को बताना चाहिए कि उन्हें भारत के सपूतों पर भरोसा है या पाकिस्तान के कपूतों पर भरोसा है। साथियों, पूरी दुनिया आज भारत के पक्ष में खड़ी है। हर कोई हर बात पर हिंदुस्तान के साथ खड़े हो जाते हैं, लेकिन ये Maha Milawati बिल्कुल वैसी बातें करते हैं जैसी पाकिस्तान करता है। ये हिंदुस्तान के सियासी दल कम, ये पाकिस्तान के प्रवक्ता ज्यादा लगते हैं। जमुई, नवादा और मुंगेर को हिंदुस्तान के हीरो चाहिए या फिर पाकिस्तान के पक्षकार चाहिए? पाकिस्तान के पक्षकारों को सजा देंगे, पाकिस्तान के पक्षकारों को सजा देंगे।